22 जनवरी को स्री राम लडा का नवनिर्मित मंदिर में प्रान परतिष्ठा होने बाला है हट रप तैयारिया चल रही है जगा जगा से सोभा यात्रा निकल रही है भागलपूर से विक भव्य रत यात्रा निकली जो 13 जनवरी को अयोध्या पहुँचेगी भागलपूर जिले के कहल गाओं इस्तित बटेस्वर अस्थान से केंद्रिय मंत्री अस्वनी 24 समेत संतों ने रत को रवाना किया यहां उत्तरवाहनी गंगा से गंगा जलू अम्रितिका ली गई 22 जनवरी को राम लला का इस जल सिजला भी से एक होगा यह रतियात्रा बुढ़नात मंदिर पहुँची वहीं बुढ़नात से पुनायात्रा की सुर्वात हुई जिसके बाद रतियात्रा अजगेविनात सुल्तान गंज धाम पहुँचेगी और वहां से फिर महाविर मंदिर पटना और फिर स्री राम कर्भूमी बकसर होते हुई तेरा जन्वरी को योध्या पहुँचेगी अयोध्या में सीयम योगी आदितनाथ समित कई मंत्री वहां रत पर जगा जगा से लाए गए जल की आरती करेंगे रतियात्रा के दुरान मंदार पाफरनी, सीमरिया, बेगुसरा, सीता कुंड, मुगेर चिरान नदी वफल्गु नदी गया का जल और मिर्तिका लिया जाएगा इन जगों से उपियात्रा इस यात्रा से जुड़ेगी कहलगाओं से निकलने वाली रतियात्रा का नाम अभिरभाव रतियात्रा रखा गया है बालमीकी रमायन के लुसार भगवान स्री राम के अवतरन के लिए पुतरेष्टी यग कराने वाले रिसी स्रिंगी कौा मंत्रित करने महराजा दसरत अपने गुरू वसिष्ट के साथ अंगच्छेत्र की राजा रोमपाद के महल आये थे जहांसे बसिष्ठेस्वर अस्थान जिसे बटशी्ष्वर अस्थान भी कहा जाता है कहलगान जाकर तपस्या रत्स्रिंगी रिसी से पुत्रेष्टी यगहेतू निवेदन किया था जिसके बाद भगवान के आबिर भावहेतू यग करवाया गिया था वहीं सबसर प्रसर स्थिस्सू मंदिर में भजन संधिया का भी कारिक्रम कायोजन किया गया जिसमें राम आएंगे फेम स्वाती मिस्रा पहुँची और परभु राम के भजनों को गाया भजन को सुन वहां मौजूद राम भक्त मंत्रमुक्द हो गये प्रणाम करती हूं दन्यवाद एकियों के मुझे रिवाता दिया इस मच्छ पे बुलाया आप सब की भी बुलाया लेकिन राम जी की ऐसी किपाब हुई ऐसी किपाब हुई की गोंगजन मेरे ताल से देश के हर खर में बच रहा है मानी और मोदी जी ने उसको फ्वीट किया आज लिए एकन के पहले मोदी जी ने अपने दील में लगाया आपने देश किया अपने खुशी होती है देख के कुछ मेरा मेरे पैरिस का अच्छी कर्मों का फ्राल मिलगा है मुझे तो जिस भजन को आप सब ने इतना पसंद किया जिस भजन की वज़े से आज मुझे पर अच्छylan के पहले मुझे आपार मुझे उनक रहाया है वेज मुझे एपने यह स्क्राएग और स्थाववेश ठाएट को आप पहले मुझे पविखितान दो आपर ने प्रावक पमुझे तो जिस भजन का इतना पसंद देखिता है तो जज सत्य का आपकिंए र ने थिस लगाये हुए आपको रुझी को और जाच्छी को अएलागी आगा झाल झाल करो कि अर факे यह दुड़्य है जो कि आड़ा भाईब गदना दो कि आड़ा है मत जो कि आड़ा है चर्गक समें जो कि आड़ा है जो कि आड़ा है कर दो assuming कि अ है। भ थोग ए ए लो जो शेते हैं कर खज माई फो में में कि और जो खने हैं कि jaw, कि ग्रोवि रिक्णिट और कि सुटा हम रेक्ने कि प्रोnor माइण अबना कि पाती हूआ कि बेड़ोंध y दो प्रोव और कि जूदाने कि ए इसके तो में रेक्ने कि झाले कि एड़ोंध फर यह न जचिंदम renewed YouTube कि उड़ dependent हम एड़ inventory पुलीस लाइन में तैनात एमटी प्रभारी सार्जेंट अभिसेक कुमार का सव 28 नॉवंबर को महिला थाना के उपर उनकी कमरे में संदिग्द अवस्था में बरामत किया गया था जहां भिसेक कुमार का सव पुलीस को पंखे से लटका हुआ मिला था इसके बाद परिजणों ने पुलीस लाइन में मुनसी पर गलत तरीके से सार्जेंट का सायन करके पैसे का घपला करने के मामले को लेकर मुनसी के दोरा हत्या करने का आरूप लगाया था लेकिन आज तक सार्जेंट की मौत का खुलासान नहीं हो पाया है वहीं मिर्तक सार्जंट के मातापिता और भाई पुर्वी छित्र के पुलीस उप महांदर्चक सहिते जिलाधिकारी से मुलाकात कर मामले की सही से जाच कर दोसियों पर कारवाई की मांग कर रहे हैं मा ने आरोप लगाया कि पुलीस लाइन के डियस पी और उनके मुनसी के दोरा बेटे का गलत साइन कर पैसे का घोटाला किया गया है उसको काल के चेक नहीं किया जा रहा है । देस्पी का हम मुनसी दुनूमर के इसे कर दिया माताप पर लाक का चोट भी है आप लेकि बात कर रहे हैं जो अभी इदर मौथ हुए थी हां मौथ हुआ है अच्छा आपके अभी से बेटा है बेटा है इस पत्पे अभी से अरजंट था अच्छा इस कोन मारा है लाइन डिये एस्पिया मुंसिन दिमील के मारा आएगो संजा एगेट तोड़ा है संजा है लेकि में तो आत्मारतिया है आपके अरे मार की टांगा गिया है गेट तोड़ने का वीडियो तक नहीं हम लोग को दिया गया है वहां से लड़का के माता पर चोटके निसान है वह बोल रहे थे कि मेरे प्लाइन का लाइन डिये स्पिया पर मुंसिन फर्जिवाडा कर रहा है उसके बाद वो उनको पता चल गया यह बात को बात को पता चल गया तो वो कहें कि ठीक है जो हम इसका वो अपना जितना भी कॉपी हुआ था वो निकाल के चेक किये तो सच में इनका साइन मुंसि मार देता था और लाइन इनके साइन होने का साइन होता था तो जैसे बही तो जब इनको पता चला तो मौखिक सूचना धन तेरस के दिन 9 नवंबर को धन तेरस था उस दिन भाईया SSP सर को जाके बोले हैं कि सर देखिये मेरे साइन के साथ हजिवाडा हो रहा है तो बोले कि ठीक है जो तुम सही साच के साथ आवो हम इसका करवाई करेंगे तो उसके बाद भाईया वहां से चले है SSP उफिसे उसके बाद आने के बाद वह पूरा साच जूटा ही रहे थे जूटाने के बाद 27 नवंबर को रात को 11 वज़े मेरे फूफा है उनसे दराय ले रहे थे कि फूफा देखिये ना जो में जब हम यह बात पता चल गया मुंसी को लाइ मुंसी लिखा था कि सेर अगर कंप्लेइन आप किजेगा तो हम बाले बचे फांसी पर जूल जाएंगे चय का कोई परमान है? चय के मेरे पास परमान में है लेकिन भाईया का मुवाइल में है यह पूलिस परर्सासन कि कहाँ सायती लेट होने कवाड फिंगर प्रेंट लगा के खोल लिया जाएगा यह तो नुरत टीम काम करता है पहले फिंगर पर लगाकर टोट की खोल कर कि हम लोग को सूचना चार वज़े दिया गया है सर कि आपका भाई का डेट हो गया है जब कि 11 वज़े ठरा रहां उटका संजीऑ कुमारनाम है और बहुत पर संभी है को करता था वह बहुत पर संभी को करता था तुम मूम्स अथी करता है तुमको इतना परसंद करेंगर इतन कि अभी मिल चुक हैं कि sas वरा कि यह सुरय लगा रहा है कि जानचहोगी नहीं चार नहीं करेग्व बागलपूर सहर आए दिन जाम से जूजदा रहता है और इस से निजात दिलाने के लिए कई बार स्मार्ट सिटी प्रोजेक्ट के तहत कई योजनाएं बनाई गई लेकिन अधिकान सी योजनाएं कागजों पर रह गई वहीं कचाजी चौक के पास बन रही मल्टी लेवल कार पार्किंग की बिल्डिंग जिले के लिए अनूठा भवन होगा पार्किंग काम लगभग 75% पूरा कर लिया गया है और जल्द ही सहरवासियों को इसकी सौगात मिल जाएगी पहली बार यहां इस्टील स्ट्रक्चर से इस पार्किंग बिल्डिंग का निर्मान हो रहा है जिसमें कार को लिफ्ट कर निधार जगा पर पहुँचा कर पार्क कराया जाएगा इस बिल्डिंग में सारी गतिविधी आटोमेटिड होगी इस बिल्डिंग में हर कार मसीन पर निर्भर करेगा सबसे बड़ी बात है कि मल्टी लेयर पार्किंग में चार मंजिल कार हुआ पाइक पार्किंग सुविधा है वोई बचे हुए मल्टी पार्किंग का कार जल्द ही पूरा कर लिया जाएगा मल्टी पार्किंग की कामों का आज लाधिकारी सुब्रत कुमार ने खुद जाए जा लिया जहाँ पर एजनसी के दरा कार की कतिवीधियों को देखा गया बता दे मल्टी पार्किंग की दो महां में कर दी जाएगी कारेका अच्छन करने पहुंचे लाधिकारी के साथ नगर अयुक्तु डॉक्टर यूगेस कुमार सागर, सद्ध अच्छी अम्धन जे कुमार, ट्रैफिक डियासपी आसे सिंग और इससे संबंधित पताधिकारी मौके पर मौझूद थे और यह लगबग आठ करोड की लागत से मल्टी लेवल पार्किंग है इसमें आप देखेंगे कि आटोमेटिट सिस्टम है और इसमें 49 जो है फोर विलर्स के रखने की ववस्ता है और जिसमें साथ एस्यूभी गारियां भी जो है नीचे वाले फ्लोर पे जो बड़ी गारिया होती है वो भी रह सकती है और सेडान और यह सब मिला करके 39 जो है फोर विलर्स के लिए और 44 जो है मोटर साइकिल्स के लिए यहां पर पार्किंग की ववस्ता की गई है सुल्क भी एकदम मिनिमम रहेगा जो नॉर्मल सुल्क होता है वही रहेगा एजनसी को तीन साल तक इस यूरिनल वगेरा की ववस्ता है ट्वाइलेट सचाले और जो इवेकिल्स का जमाना है आप देखेंगे एरिक साथ चल रहा है कई सारे फोर विलर्स भी जो एलेक्ट्रिक वेकिल्स आ रहे हैं तो उसके लिए भी चार्जिंग पॉइंट यहां लगाया गया है मिनिमम सुल् स्ट्रक्चर जो सामने से भी बहुत ग्लास वगेरा जब लग जाएगा बहुत अच्छा दिखेगा अगले एक महिने में यह शुरू हो जाएगा और इसको हम लोग इमिडेटली ऑप्रेस्ट्राइज भी जो है वो कराएंगे और यह बहुत बरी सौगाज जो है बच्चा तुरत रही रोता है रोने में देर हो जाता है ऐसे में बच्चा च्छतिक रस्थ हो जाता है और उसके बचने की सम्मावना कम हो जाती है और यदि बच्चा तो भविस्वें उसमें विकलांगता की समस्य आती है जिसे सीपी कहते हैं जिसका कोई माकूल इलाज न अंदर यदि उसको cooling therapy दिया जाए तो उससे उसका CP की समस्या कम होती है और बचने के भी संभावना बढ़ती है पहली बार विहार जारकंड में आपके सहर के स्ने नवजासिसु बालसेवा के अंदर में यह मशीन उपलब्द है कभी भी ऐसी बात हो कि बच्चा रोने में बिल तिलका मांजी थनाचतर के नौलखा गेट के समीप सुक्रवार की दोपहर बाई को बचाने के चक्कर में टोटो ने पल्टी मार दी इस घटना में टोटो परसवार तीन यूबती समेथ तोटो चालक गंभीर रूप से घायल हो गया घटना के बाद अस्थानिय लोगों के स प्राप्त जानकारी के नुसार मनाली चौक से तिलका मांजी की तरफ जा रहे तीजरफतार बाई को बचाने के चक्कर में तिलका मांजी के तरफ से मनाली की और जा रहे इरिक्सा ने पल्टी मार दी हाला कि सडक के किनारे लगे एक और टोटो भी छटिक रस्त हो गया घट बरारी से वो सबारी लेकर नाथनगर की तरफ जा रहा था। इसी दोरान नोलखा के समीप मनाली की तरफ से आ रहे तेजरफतार बाई को बजाने के चकर में ब्रेक लगाया तो टोटो पलट गई। उसी में टोटो ही पलट गया। सेंडीज के पास। उसके बाद हम लोगों के सब दू तिन वा आदमी से मिलके यहां बैठा दियें टोटो पे फिराएं यहां पे तब भारा दियें। यहां पे ओपी एक सर्या करवाएं। फेक्चर है। मेरा नम आरती है मोनिका। क्या हुआ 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 है। मोटर से बॉदर से ओने का कौन सायड है। करके मम पासनेर और गाली बचानेक नुए है। तुम्हारी गल्ती है की नहीं कोई गल्ती नहीं विए। पेरे कोई गर्षी ने और पसंगर को खोट लगा है कि तुमको भी चोट लगा है है? जीवन जागती सुसाइटी की और से जरुरतमंद लोगों के बीच लगातार कंबल का वीतरन किया जा रहा है इसी क्रम में आज सोसाइटी की अधच अजेकुमार सिंग के नैथित Latin में भित्ती मंदिर प्रांगन में 35-40 जरुरत मंदों के बीच कमबल का वीतरन किया गया। इस पुनीत कारे में नेतर रोग विससके डॉक्टर पुनीत परसुरामपूरिया का अहम सही होग रहा। वहीं ठंड के बढ़ते मौसम में गरीबों की परिसानी को देखते हुए समय समय पर सोसाइटी दोरा मदद पहुचाई जा रही है जो काफी सरहानिया है। कडाके की ठंड में जरुरत मंदों की सेवा ही मानपता की सेवा है। सोसाइटी अधच अजय कुमार सिंग ने कहा कि सोसाइटी हमेशा लोगों की समस्याओं को दूर करने का हर संभव प्रयास करती है। मानप सेवा करना परमधर्म है। इस सबसर पर 35-40 जरुरत मंदों को कमबल दिया गया। मौके पर सोसाइटी के अधच डॉक्टर अजय सिंग के अलावा महिला परकोष्ट के सचिव आभापाथक डॉक्टर पुनीत परसुरामपुरिया, राज सिंग, रजनीस, मुर्तिन जै, ग्रामिन अर्विंद कुमार सुलंग की सहित कई लोग मौजूद थे। मिलपूर के प्रशिद देट रोग विशेशक है, अत्यत्यतोनिक मशीन हैं इनके पास, इनके सायोग से आज कंबल बितरन यहां किया जा रहा है, कई लोग गुप्त दान करते हैं, नौगचिया के एक ब्यक्ती असी कंबल पहुचा दिये हैं, और इसी तरह से और भी लोग दोनेट करते हैं, और इस तरह से लोगों को लगातार ये फिटरती फंड में हम लोग जागरुपता करते हैं, बहुत ही नेक कारे है, हमारी कोशिश है कि जितने जरूरत मंद है, सब को अपनी तरफ से जितना सहीयोग हो सके संस्था के माधियम से पहुचाया जा सके, जीव वर्सों से, जीवन जागरती सोसाइटी, हमारे अध्यश दॉक्टर अजय कुमार सिंग जी के दुवारा, उनके नेत्यत्रों में, बहुत सारे शेत्र में कारे किया जाता है, और जिसके अंतरगत मुखिस रूप से, लाइफ सेविंग जो कारिकरम्स हैं, वो जीवन जागर जीवन जागरती सोसाइटी के तरफ से, डक्टर अजय कुमार सिंग के तरफ से, ये कंबल बितन का कारिकरम्स रखा जा है, गरीम महलाओं, बिर्भा महलाओं के लिए, ये कंबल का, छुठती ठंड में कंबल का दिवस्था की हैं, हम समस्त गराम बासे, डक्टर रजे जीवन जी का बहुत धन्यवाद और इस तरह का प्रियास आगे करते रहते हैं पुर्विधायक रश्मिकांट मंडल सहीत प्रमंडली अस्तर पर काफी संख्या में कारिकरता उफस्ति थे। पुर्विधायक रश्मिकांट मंडली अस्तर पर काफी संख्या में कारिकरता उफस्ति थे। पुर्विधायक रश्मिकांट मंडली अस्तर पर काफी संख्या में कारिकरता उफस्ति थे। पुर्विधायक रश्मिकांट मंडली अस्तर पर काफी संख्या में कारिकरता उफस्ति थे। वहीं आज पूरे बिहार में एक दिवसिय श्ट्राइक किया गया है। इसको लेकर तिलकामाजी भागलपूर विस्विधाले के सिच्चक सिचकेतर करमचारियों के दुरा हरताल किया गया। वहीं बिहार सरकार और विस्विधाले खिलाफ जम कर नारेबाजी की गई। करमचारियों का कहना है कि उच्च्चा विभाग के दुरा जो आदेश निर्गत किया गया है उसे अविलंब वापस लिया जाए। भागलपूर के कहलगाओं से एक ऐसी राम भक्त की खबर सामने आई है जिसे जान कर आप सोच में पढ़ जाएंगे। बीसीय की पढ़ाई कर रहा है साथी अनुपम साधी बिभा में फोटोग्राफी का काम करता है। यह यात्रा उनिवर्सिटी कैंपस से होते वे लाजपत पार्क मैदान में समाप्थ हुआ। इस संदेश यात्रा में तिलकामाची भागलपूर विस्विद्याले के दर्जनों छात्र छात्राओं ने हिस्सा लिया और विद्यार्ती परिशत ने विद्यार्तियों से विस्विद्याले परिशर में आने और सिच्छा जगत को दुरूस्त करने में भरपूर योगदान अपील की कारिक्रम के दुरान अखिल भारतिय विद्याति परिशत भागलपुरी काई के कई पतादिकारी वद्धरज्नों कारिकरता मौझूद थे परिशत चलो अभियान जिसका आज सुबारम 2020 जाले केंपस से किया जा रहा है